हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सेलेक्ट करके रख लेना। कल के दिन की बात करें, यस, इस चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो रिमाइंडर सेट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो ठीक है, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दो ऐसे कंपनीज के बारे में, ठीक है, मतलब उनका डूबना ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, राइट। एंड अगर देखा गया जब भी जब भी मार्केट बहुत अच्छा करता है तो इन कंपनीज के भी चेहरे के ऊपर मुस्कान हम लोग को धीमे धीमे वापस कमबैक करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। मतलब गणित एकदम सिंपल है, मार्केट जब अच्छा करेगा तो ये स्टॉक्स में भी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। एंड मार्केट जब भी बुरा करेगा, बुरा करेगा मतलब नहीं भागेगा, कंसोलिडेशन फेज में रहेगा, तो इन स्टॉक्स की भी हालत हम लोग को कुछ वैसे ही देखने को यहाँ पे मिल जाती है। बट अल्टीमेटली इसमें जीत, जीतने वाला फॉर्मूला कौन सा है? जैसे कि आपको पता है कि मार्केट जाएगा ऊपर ही, लेफ्ट टू राइट टाइम लेगा बट जाएगा ऊपर। तो इन स्टॉक्स की भी अगर हम लोग लॉन्ग टर्म जर्नी की बात करें तो ये भी अल्टीमेटली ऊपर ही जाएंगे। अभी इस सेगमेंट से जुड़े हुए ऐसे बहुत सारे कंपनीज हैं, बट मैं ऐसे दो कंपनीज आपके सामने रखूंगा जिनका मतलब बोलते हैं ना कि बिजनेस चल रहा है इसलिए मार्केट का बिजनेस चल रहा है, ऐसा हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो, कौन से वो कंपनीज है? तो पहली कंपनी है दोस्तों CDSL। Yes, कोई रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं, मेरे पास भी एक कंपनी मल्टीपल टाइम बोल भी चुका हूँ। और जब जब यहाँ पे मार्केट में अच्छी खासी रौनक हम लोग को वापस आते हुए देखने को मिल जाती है, CDSL depository से रिलेटेड ये बिजनेस करने वाली कंपनी बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे देती है। कंपनी के रिटर्न्स देखेंगे जब से शुरू हुआ है तब से लेके अभी तक 300% के रिटर्न्स है। और जैसे मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है कि इसका पैटर्न बहुत सिंपल है, मार्केट नहीं दौड़ेगा ये भी नीचे, मार्केट में बुल रन अच्छा तेज़ी आएगा तो ये भी रॉकेट, मार्केट वापस कंसोलिडेशन फेज में जाएगा तो ये भी नीचे। सो ये समझ लेना, मार्केट जब भी जब भी अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, नए हाई अचीव करने जाएगा, तो इस स्टॉक में भी हम लोग को वापस कमबैक होते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि लोग वापस मार्केट में जुड़ना स्टार्ट यहाँ पे कर देते हैं। ट्रेडिंग का वॉल्यूम बढ़ जाता है, इन्वेस्टमेंट का वॉल्यूम बढ़ जाता है, इसके चलते इसके जो चार्जेस है, इसके चलते इस कंपनी का अच्छा खासा बिजनेस यहाँ पे बन जाता है। तो CDSL को कभी भी स्किप हम लोग नहीं कर सकते। कंपनी का रेवेन्यू भी देखिए, लगातार हम लोग को बढ़ते हुए रेवेन्यू देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड खास करके 2020 के बाद जो बोल रहा है, इसके चलते कंपनी ने बहुत ही शानदार बिजनेस किया है। देन अगर हम लोग बात करेंगे तो कंपनी का नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट भी देख लेना बहुत अच्छा ग्रो हुआ है कि नहीं। खास करके 2020 के बाद देखिए एकदम सडनली कंपनी का प्रॉफिट डबल हो गया, उसके बाद 300 करोड़ तक चला गया, उसके बाद देखिए नीचे आ गया। क्यों नीचे आ गया? क्योंकि मार्केट पिछले एक साल से डेढ़ साल से कंसोलिडेशन फेज में है, तो लोग धीमे, जो कमज़ोर लोग होते हैं या फिर सिर्फ तेज़ी देखकर जो एंट्री करते हैं वो निकल जाते हैं मार्केट से। तो इसके चलते जो मार्केट की कुछ अर्निंग बनती थी वो वापस यहाँ पे थोड़ी सी कम होते हुए देखने को मिल जाती है। एंड उसी का रिजल्ट रहता है कि ये जो स्टॉक भी रहता है वो आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न के हिसाब से बिल्कुल वैसे ही नीचे आता है। मतलब ये जो बार मैंने आप लोगों के सामने रखे थे ना प्रॉफिटेबिलिटी के, तो ये वही है कि ये जैसे प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है और शेयर प्राइस भी देखिए उसी हिसाब से आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये बार भी देखिए उसी पैटर्न पे हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो अल्टीमेटली जैसे मैंने आपको क्या बोला कि मार्केट जाएगा ऊपर तो ये स्टॉक भी अच्छा खासा बिजनेस करेगा एंड डिपॉजिटरी से रिलेटेड इनका बिजनेस है। तो बहुत सारे लोगों के सवाल भी आते हैं, सर NSDL भी तो है, तो CDSL कितना कमाता है? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इक्विटी मार्केट से रिलेटेड सत्तर परसेंट मार्केट शेयर डिपॉजिटरी वाला CDSL के पास है। एनएसडीएल के पास बाकी इंस्ट्रूमेंट वाले हम लोग को मार्केट देखने को मिल जाते हैं। तो CDSL का कोई मुकाबला नहीं है, मतलब एनएसडीएल अगर आ ही जाता है तो एकदम ज़बरदस्त इसका monopoly वाला बिजनेस देखने को मिल जाता है। प्लस केवाईसी वाले अगर हम लोग बिजनेस की बात करें तो इधर भी fifty percent market share CDSL ही कैप्चर करके बैठा हुआ है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं CDSL बहुत अच्छा यहाँ पे करेगा। एंड बिजनेस की अगर हम लोग बात करें तो आपको पता ही है कि ये जो कंपनियाँ होती है इनको क्या रहता है कि टेक्नोलॉजी इनको बिल्ड करना है। तो इस चीज़ से रिलेटेड आप देख सकते हो रिजर्व्स ठीक है, 800 करोड़ की रिजर्व्स है, बट कर्जा देखिए इनको कर्जे की क्या ज़रूरत है। Long term borrowing zero, short term borrowing zero. आपने IT companies भी देखे होंगे, उनको भी सॉफ्टवेयर इससे रिलेटेड ही मेंटेनेंस वाली चीज़ें होती है ना, तो कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट कैपेक्स करना होता है तो कर्जे की कोई ऐसा ज़रूरत पड़ती ही नहीं है। इनको बस अपना जो सिस्टम है उसको डेवलप करके रखना है एंड खर्चा भी इनका as compare to the other businesses कम ही आता है, तो इसलिए इनके मार्जिन भी हम लोग को अच्छे खासे तगड़े देखने को मिल जाते हैं। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी कितना है, 50 के आसपास का कैश देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो ये MID CAP क्वालिटी की कंपनी है दोस्तों, तो ये एक हमें एडवांटेज देखने को मिल जाता है। मतलब कंपनी जब भागी तो रॉकेट की तरह भागेगी एंड गिरेगी तो पनिशमेंट भी उसी तरीके से यहाँ पे होगी होगी। देन अगर आप लोग कंपनी का अगर पीएनएल भी थोड़ा सा ऑब्जर्व करोगे, मतलब आप चेक कर सकते हैं देखिए साल भर साल का पीएनएल तो देख लेना, पहले 50 करोड़ ही था, उसी के रेंज में कंपनी घूमती रहती थी। देन आप देख सकते हैं कि सडनली एक ऐसा टाइम था कि कंपनी का प्रॉफिट सीधा डबल हो गया। ईपीएस भी देखिए 10 का ईपीएस ऑलमोस्ट 19, मतलब डबल हो गया। कौन सा पीरियड रहेगा? ऑब्वियसली कोविड का वक्त, 2020 के बाद 21, मतलब उस साल में आपको पता है इतने सारे डीमैट अकाउंट ओपन हो गए, 2 करोड़ के आसपास डीमैट अकाउंट थे जो कि अभी 10 करोड़ के ऊपर जा चुके हैं, मतलब 5 गुना हम लोग को इतने सारी भीड़ मार्केट में आती हुई देखने को मिली है। तो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर कंपनी ने देखिए प्रॉफिटेबिलिटी बहुत कमाल की कमाई है। अभी थोड़ा सा हम लोग को नीचे देखने को मिल रहा है क्योंकि मार्केट नहीं चल रहा ना, तो लोग निकलते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो इससे कोई मार्केट का भविष्य खराब नहीं होता है, वो वापस कम करेंगे। आपको पता ही है मार्केट जब टॉप लेवल पर जाता है तो ये लोग वापस यहाँ पे बाजार से जुड़ जाते हैं और वापस ट्रेडिंग करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे। इस कंपनी को आप ट्रेडिंग करो, इन्वेस्टमेंट करो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब आप प्रॉफिट कमाओ या फिर लॉस, अल्टीमेटली इसका फ़ायदा क्या है? यस, आप ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट करते रहो, इससे इनको यहाँ पे लगातार कमीशन इनकम यहाँ पे चार्जेस से होता रहता है। सो इस प्रकार से CDSL को बहुत अच्छा खासा बिजनेस मिलता है। एंड अगर हम लोग 2022 की बात करें तो आपको पता है कि IRDAI जो कि इंश्योरेंस का हेड बॉडी है, रेगुलेटरी बॉडी है, उन्होंने यहाँ पे बोला था कि वो आने वाले समय में इंश्योरेंस पॉलिसीज़ का भी क्या करने वाले हैं, डीमटेरियलाइजेशन करने वाले हैं। मतलब ये जो डीमैट के SHARES, मतलब SHARES पहले फिजिकल फॉर्म में हुआ करते थे, अभी फिजिकल फॉर्म में है क्या? आप कोई भी 10 शेयर खरीदो, किसी के टीसीएस के खरीदो, क्या आपको मिलते? डिपॉजिटरी के पास चले जाते। वैसे ही इंश्योरेंस पॉलिसीज़ की भी अगर हम लोग बात करें, अभी जो फिजिकल फॉर्म में आप लोगों को सारा डेटा मिलता है वो हटा देंगे और इसको भी डीमटेरियलाइज फॉर्म में यहाँ पे रख देंगे एंड इससे रिलेटेड भी CDSL का बिजनेस यहाँ पे मिल सकता है। सो लॉन्ग टर्म की अगर हम लोग बात करें CDSL के लिए तो विन विन सिचुएशन ही है एंड वो कंपनी डूब नहीं सकती। अगर वो कंपनी को कुछ हुआ तो पूरे शेयर मार्केट को ही हो जाएगा। सो बड़े बड़े प्लेयर्स के SHARES भी उनके कस्टडी में है, तो अच्छी तरीके से फोकस सरकार भी वहाँ पर बना के रखता है।
देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट ऐसी कंपनी जो कि पचास रुपये या फिर साढ़े पाँच सौ रुपये का स्टॉक है, जिसका नाम है B S C limited. So B S C limited भी आप लोगों को पता है बहुत ही रिस्की टाइप की कंपनी है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, सिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, बट देखिए इसका भी चार्ट पैटर्न बिल्कुल वैसे ही है। मार्केट नहीं भागेगा तो ये सत्तर परसेंट क्रैश किया था, देन बुल रन आया तो रॉकेट की तरह तेजी, देन मार्केट नहीं भाग रहा है तो वापस रॉकेट की तरह नीचे हम लोग को आते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो बेसिकली अगर देखा गया तो बी एस सी लिमिटेड भी उसी प्रकार की कंपनी है, इसके भी रिजर्व्स दो ढाई हज़ार करोड़ के रिजर्व्स देखने को मिल जाते हैं। Then long term borrowing zero, then short term borrowing की भी अगर हम लोग बात करें तो वो भी जीरो, क्योंकि इनको सिर्फ trading floor and investment floor platform से यहाँ पे प्रोवाइड करने हैं ट्रेडर एंड इन्वेस्टर को, that's it. Cash and cash equivalent कितना है, साढ़े नौ सौ करोड़ का कैश भी देखने को मिल जाता है। रेवेन्यू भी देखिए कंपनी का अच्छा खासा बढ़ते हुए देखने को मिल जाता है। प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो थोड़े बहुत फ्लक्चुएशंस देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, बट अल्टीमेटली चार्ट पैटर्न भी जैसे हम लोगों ने देखा था वैसे इसका भी हम लोग को नेट प्रॉफिट वैसे ही देखने को मिल जाता है। इसकी भी स्टोरी वैसे ही है, शेयर मार्केट जितना ऊपर जाएगा ये भी कंपनी उतना ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाते हुए जाएगी। बाकी परफॉर्मेंस की बात करें जैसे कि शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो प्रमोटर आप देख सकते हैं कोई भी नहीं है, तो ये वेल प्रोफेशनल मैनेज कंपनी आप सभी लोगों को पता ही है। तो एफ I आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे सात आठ परसेंट के आसपास। देन अगर हम लोग बाकी के बात करें तो डी एस देखने को मिल जाएंगे थोड़ा बहुत, एंड बाकी पूरा पब्लिक के पास ही एंड अदर प्लेयर्स के पास हम लोग को इनका स्टेक देखने को मिल जाता है। सो एज सच कोई भी डरने की जरूरत नहीं है। जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा कि ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने वाली कंपनीज है, तो सरकार का भी इनके ऊपर अच्छा खासा फोकस बना के यहाँ पे रखा हुआ है होता है, तो इस चीज़ से रिलेटेड भी कोई पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता ही है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो कि इंडिया का मतलब बहुत पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, जो कि हम लोग को मुंबई के दलाल स्ट्रीट पे लोकेटेड देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड कौन से कौन से फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है, आप इक्विटी में ट्रेड कर सकते हो, करेंसी में ट्रेड कर सकते हो, डेप्ट instrument, bond market, derivatives, mutual fund, सब कुछ आप जो करते हो तो इससे रिलेटेड ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने का काम करता है। एंड लगातार ये क्या करता रहता है, इससे रिलेटेड कमीशन के थ्रू कम, पैसे कमाते रहता है। मार्केट कैप कितना है, एक SMALL CAP मिड साइज़ की कंपनी हम लोग इसको यहाँ पे बोल सकते हैं। सो, ज़रूर आप इन कंपनीज को स्टडी करना, क्योंकि इनके डूबने के चांसेस ना के बराबर। एंड ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि दोनों कंपनी का चार्ट पैटर्न देखिए बिल्कुल आपको सेम नज़र आ रहा है कि नहीं, कि ऐसा गिरावट देखने को मिल रहा है, देन बुल रन हम लोग को देखने को मिल गया तो इन स्टॉक्स में भी तेज़ी, फिर वापस मार्केट नहीं चल रहा है तो एक एकदम डिट्टो परफॉर्मेंस है। हाँ थोड़ा गैप तो रहेगा ही, एकदम सेम टू सेम थोड़ी ना चलेगा। सो ये मैं बार बार क्यों बता रहा हूँ आपको, यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये मार्केट जैसा वर्क करता है वैसा ही चलेंगे। मार्केट में जिस दिन आपको लगेगा बहुत भयंकर तेज़ी आएगी, आप इन स्टॉक्स को कंसिडर कर सकते हो। मार्केट आपको लगेगा कि बहुत रिजिड हो रहा है, नहीं चल रहा है, बोरिंग है, कंसोलिडेशन साइडवेज चलेगा, इन स्टॉक्स में यहाँ पे हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। बट जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया कि अल्टीमेटली आप बीस तीस साल के बाद देखोगे तो हमारा निफ्टी रहेगा बहुत ऊपर, तो इन स्टॉक्स के भी जो चार्ट पैटर्न रहेंगे वो भी हम लोग को बिल्कुल टॉप लेवल पे देखने को मिल जाएंगे। बट उसके पहले ये मल्टीपल्स आप लोगों को करेक्शंस दिखाते हुए भी देखने को मिल जाएंगे, तो ये पॉइंट भी आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। बीएसई लिमिटेड की बात करें तो इसने तो बीच में अभी हम लोगों को हाल ही में ही दो हज़ार में बोनस भी दिया था, एक के बदले दो शेयर्स दिए थे। तो ये भी पॉइंट हम लोग को ज़रूर पता है यहाँ पे होना चाहिए। बहुत सारे लोग ये भी सवाल मुझे पूछते हैं, सर ये बीएसई लिमिटेड है ना, ये इसको मैं चेक करता हूँ तो ये NSE के ऊपर मिलता है, बीएसई के ऊपर नहीं मिलता है। तो दोस्तों ये रूल है कि बीएसई जो है ऑब्वियसली वो बीएसई के ऊपर ट्रेड नहीं कर सकता है, गड़बड़ी वो करवा सकते हैं अपने ही प्राइजेस में, शेयर को बड़ा चढ़ा कर दिखा सकते हैं, तो इसलिए वो NSE पे ट्रेड करेंगे। एंड जैसे NSE का भी आईपीओ आप लोगों को भविष्य में देखने को मिलेगा तो NSE का जो शेयर है वो NSE के ऊपर लिस्ट नहीं रहेगा, वो सिर्फ बीएसई के ऊपर लिस्टेड रहेगा। तो ये भी कुछ छोटा मोटा चीज़ होता है जो कि आप लोगों को बेसिक यहाँ पे पता होना चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और जैसे मैंने अब लॉजिक आप लोगों के सामने रखे उसके चलते आप चाहो तो इन कंपनीज को स्टडी कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगे चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर देना। हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।